आफ्रिका का रहने वाला एक लड़का जो एक गरीद परिवार से बिलॉंग करता था। परिवार में कोई भी पढ़ा लिखा नहीं था। परिवार को भरपेट खाना मिल जाए। यही बहुत बड़ी बात थे। जब ये थोड़ा बड़ा हुआ परेशानिया और बढ़ गए क्योंकि बचा कुचा पैसा इसके पापजुआ खेलने में उड़ा देते थे। कई जगह पर छोटी मोटी जॉब करने के बाद ने कुछ अलग करने का सोचा उसने गाड़ियों के पुराने टायर खरीदना शुरू किया। यह देखकर उसके दोस्त रिश्टेदार उस पर ह असने लगे कि पागल तो नहीं हो गया। इन पुराने टायर्स का एक करेगा क्या। लेकिन उस लड़के ने उनकी बातों पर ध्यान ना देते हुए अपना काम जारी रखा। और कुछ दिनों बाद उस पर हंसने वाले लोग हैरान दे जब उस बंदे में उन टायर्स की पाजार में सेल पर लगा दिया। और बाद में इस बंदे ने उन ही लोगों जॉब पर रखा जिन्होंने इसका मजाग बनाया था। दोस्तों उस बंदे का नाम है मैलकॉंग जो आज एक सफल बिजनसमेन की जिन्दगी जी रहा है। निशकर्ष आपकी कंडीशन कितनी ही खराब क्यों न हो। आप चाहा लेंगे तो सब चीज़ कर सकते हैं। लोगों का काम है कुछ न कुछ बोलने का आप अपना काम पर फोकस कीजिए। तब आपका मन्जिल जरूर मिलेगा।